महान सोच इलाइजा और उसका भाई फ्रांस में रहते थे इलाइजा बड़ी चंचल थी जबकि उसका भाई गंभीर और दयालू था एक बारवे सडक के किनारे चहल कदमी कर रहे थे इलाइजा इधर उधर उचलती कुद्धी हुई चल रही थी उसी समय उसके पास से फल बेचने वाली एक लड़की गुजरी इलाइजा उससे टकरा गई और उसके सारे फल बिखर कर खराब हो गए वह लड़की वहीं बैठकर रोने लगी यह देखकर इलाइजा के होश उड़ गए उसने अपने भाई के कान में कहा चलो भाग चलें नहीं तो हमें लोग पकड़ लेंगे और वह भाई को चाहिए कि कहीं उस बैचारी को चोड़ तो नहीं लगी उसके सारे फल भी बिखर गए हैं चलो पहले उसके फल टोकरी में रख देते हैं यह कहते हुए इलाइजा के भाई ने फल बेचने वाली लड़की को उठाया और बिख्रे हुए फल उसकी टोकरी में रखे उसके कुछ फल दब गए थे और कुछ फलों से रस बाहर आने लगा था उन्हें देखकर वह रोते हुए बोली मेरी मा मुझे डांटेंगी यह सुनकर इलाइजा का भाई व्यथित हो गया उसने कहा तुम हमारे साथ हमारे घर चलो हम अपनी मा से पैसे लेकर तुम्हें अच्छे फल खरीद देंगे फिर तुम्हारी मा तुम्हें नहीं डांटेंगी फलवाली बालिका को लेकर वे दोनों अपने घर पहुँचे इलाइजा डरी हुई थी क्योंकि दोशी तो वही थी उसके भाई ने कहा मा इस लड़की को देखो भाई के इस दियाग और दया को देखकर इलाइजा की आँखें भराई वह मा से लिपट कर फफ़क पड़ी और बोली मा मुझ से टकराने से इस लड़की के फल गिरे है मैं अपना जेब खर्च बंद करके इन फलों के पैसे चुकाना चाहती हूँ मा ने कहा मुझे प्रसंद नता है कि तुम लोगों ने अपनी गलती और कर्तव्य को समझा है यह प्रशन सनिया है इसलिए तुम्हें जेब खर्च में कमी करने की जरूरत नहीं है मैं स्वयम इस लड़की की क्षति पूर्ती कर दूंगी यह कहकर मा ने फलवाली लड़की से पूछा बिटिया तुम कहा रहती हो और तुम्हारे माता पिता क्या करते है फलवाली लड़की ने आसु पोंचते हुए कहा मेरे पिता बहुत बीमार है वे चल फिर भी नहीं पाते उनकी दवाई के लिए हमारे पास पैसे नहीं है इसलिए मैं फल बेचती हूँ और मेरी मा दूसरों के घरों में काम करती है मैं अपने माता पिता के साथ अगली गली में रहती हूँ इलाइजा की मा अपने पुत्र और पुत्री को साथ लेकर उस लड़की के घर गई उन्होंने न केवल उसके फलों के पैसे ही उसे दे दिये अपितू उसके पिता के लिए औश्थी और दूद आदी का प्रबंध भी कर दिया इलाइजा का यह भाई और कोई नहीं झाल